बाई और बेहनों, इस बार बिहार का चुनाव बहुती असाधरन परिस्टिति में हो रहा है। कोरोना की बज़ से आज पुरी दुनिया चिन्ता में है, मुश्टिल में है, महामारी के इस कठीन समय में बिहार को स्थीर सरकार बनाय रखने के जरूरत है। विकास को, सुशासन को, सर्वो परी रखने वाली सरकार की जरूरत है। ये समय हवा हवाई बाते करने वालों को नहीं, बलकि जिनके पास अनुबव है, जो बिहार को एक गहरे अंधिरे से निकाल कर यहां तक लाए हैं, उन्हें दूबारा चुनने का ये अउसर है। आप कल्पना कर सकते हैं, एक तरब महमारी हो, और साथ ही जंगल राजवाले राज़ करने आ जाएं, ति ये बिहार के लोगों पर दोहरी तरब की मार हो जाएगी, दोहरी तरब की। सोचिए, कोरोना से लड़ाई के लिए, जो इतनी राज़ी खर्च की जा रही है, कोरोना से लड़ने के लिए, खास तौर पर जो योजनाई शुरू की गिये हैं, आप सोच सकते हैं, अगर ऐसी टोली आई, तो इन पैसों का होगा क्या, साथ क्यों, जंगल राज के युवराज, जंगल राज के युवराज, बिहार की जनता की, और मैं मानता हूँ, एक जंगल राज के युवराज से, बिहार की जनता, पुराना ट्रेक रेकॉर्ड के अधार पर, और क्या अपेक्षा कर सकती है, जंगल राज की परंपरा में, सब कुछ सिखने वाले, लोगों को मुझसे ज़्यादा अच्छी तरब बिहार की जनता जानती है, मुझे ज़्यादा कुछ कहने की जरुरत नहीं है, इसलिए ही बिहार के लोग इस प्रण के साथ आगे बढ़ रहे हैं, कि कुरोना के साथ ही बिहार को नुक्सान पहुचाने वाली इन ताकतों को भी हराना है, साथियों ये चुनाव आने वाले दसक में इस सदी में बिहार के भविष्य को तै करेगा, आपका एक वोट ये तै करेगा कि आत्म निर्भरता का संकल्प लेकर निकले हुए भारत में बिहार की भुमी का कितनी क्या होगी, आपका एक वोट ये करेगा कि आत्म निर्भरता का लक्स कितनी तेजी से हम पूरा कर पाएंगे,